मंगलवार रात मुंबई पुलिस ने खुका पालर में चापे मारी का स्टैंडब कॉमेडियन और बिग बॉस सत्रा के विनर मनवर फारुकी समेट तेरा अन्य लोगों को हिरासत में लिया था इन सभी को पूश्टाज के बाद रिहा कर दिया गया है सभी के खिलाफ मामला दच किया गया है फोट इलागे में मोजद होटल सवालन हुका पालर में हुई इस रेट से जुड़े एक अधिकारी ने बताए कि पुलिस को जानकारी मिली थी कि इस हुका पालर में तमबाकू का सेवन किया जा रहा है इसके बाद पुलिस वहां चापे मारी करने पहुची और तेरा लोगों को हिरासत में ले लिया इन लोगों में मनवर फारुकी भी शामिल था अवेज रुप से चल रहे हैं इस हुका पालर से पुलिस ने चापे मारी कर 4,400 रुपे नगत और 13,500 रुपे की कीमत के 9 हुका पॉट जब्त किये हैं सिक्रेटोर ने तमबाकू उत्पात अधिनियम की धाराओं के तहत मामला तर्च किया गया है मुमई पुलिस के तरफ से हिरासत में लिए जाने की खबर सामने आने के बाद मुनवर फारुकी ने अपने इंस्टाग्राम पर एरपोर्ट की तस्वीर शेयर की है एक सेल्फीर शेयर करते वे मुनवर ने लिखा ठका होने के बाद भी ट्रेवल कर रहा हूँ हाला कि यह पहली बार नहीं है जब मुनवर का नाम किसी विवाद से जुड़ा है 2021 में मुनवर पर धार्मिक भावनाओं को भड़काने का आरोप लगा था उन्होंने अपने एक स्टेंड़ अप एक्ट में हिंदू देवी देवताओं पर विवादित कमेंड किये थे उनके खिलाफ करें राज्यों में एफाई आर भी धच हुई थी उन्हें गिरफ्तार भी किया गया था और वो से तीस दिनों तक जेल में रहे थे विवादों में आने के बाद मनवर ने सबसे पहले 2022 में कंगना रनाओत के रियाल्टी शो लॉक अप में पार्टिसिपेट किया था वो इसके सीजन एक के विनर भी रहे थे इसके बाद वो पिछले साल बिग बॉस 17 के भी विनर बने इसे के साथ बने रहे रालकामा टीवी के साथ धन्यवाद